और अब जो आ, सबसे बड़ी खबर इस वक्त निकल के आ रही है, जो आज की बैठक मुख्यमंत्री ashok gehlot ने घर पर ली है, उसके बाद ये खबर निकल के आ रही है कि जो पूरा आज लॉकडाउन रहा है, उस लॉकडाउन कर्फ्यू को आ, के ऊपर मुख्यमंत्री का आग्रह आया है, ट्वीट किया है मुख्यमंत्री ने। मुख्यमंत्री ने स्पष्ट आदेश और संदेश दिया है कि यदि लॉकडाउन की पालना जनता ने नहीं की तो पूरे प्रदेश में कर्फ्यू लगा दिया जाएगा।
Delhi World Public School, India's number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
तो ये स्पष्ट आदेश है मुख्यमंत्री का, एक तरीके से चेतावनी भी मुख्यमंत्री ने पूरे प्रदेश के लोगों को दी है कि अगर उन्होंने इस लॉकडाउन को नहीं समझा, को-, कोरोना वायरस की जो गंभीरता है उसको नहीं समझा, अगर इसी तरीके से लापरवाही अगर दिखाते रहे, बाजारों में भीड़ इसी तरीके से नज़र आती रही, तो मुख्यमंत्री को एक सख्त कदम उठाना, उठाना पड़ेगा, कठोर कदम उठाना पड़ेगा। और उसके लिए मुख्यमंत्री ने स्पष्ट तौर पर ये चेतावनी अपने ट्विटर अकाउंट से दी है कि अगर लॉकडाउन की पालना प्रदेश की जनता ने नहीं की तो उन्हें मजबूरी के अंदर पूरे प्रदेश के अंदर कर्फ्यू लगाना पड़ेगा। और कर्फ्यू के जो हालात होते हैं वो बेहद विकट हालात हो जाते हैं, यानी कि इस समय पर जिस, जिस समय आप आसानी से दूध और सब्जियों को भी ले, लेकर घर पर आ पा रहे हैं, वो स्थिति आपको बहुत बुरी वाली स्थिति में आपको पहुँच, चला, चला जाना पड़ेगा अगर लॉकडाउन की पालना जनता नहीं करती है। क्योंकि आज सुबह से ही जो तस्वीर निकल के सामने आई है पूरे राजस्थान से, वो बेहद लापरवाही वाली, वाली आई है। यानी कि मुख्यमंत्री के पास जो रिपोर्ट पहुंची है, जो मीडिया के इनपुट्स पहुंचे हैं, उनसे बिल्कुल तस्वीर बिल्कुल साफ थी कि लोगों ने उस लॉकडाउन को उस नज़रिए से नहीं लिया, अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। इस बात को एक, एक महत्वपूर्ण बात के तरीके से भी आप समझने की कोशिश कीजिए कि कुल मिला के हमारे दो पाँव होते हैं, एक पाँव सरकार की इकोनॉमी के तौर पर है और एक पाँव हमारी हेल्थ के तौर पर है। इकोनॉमी को इस समय बहुत नुकसान हो रहा है, लेकिन एक पाँव खराब अभी हमारा हो रहा है, लेकिन उसके साथ सरकार कह रही है कि आपका दूसरा पाँव खराब ना हो, दूसरा पाँव अगर आपका खराब हो गया तो इकोनॉमी और आपकी सेहत दोनों ही खराब हो जाएगी, ऐसे में बचेगा क्या। इसीलिए सरकार स्पष्ट कह रही है, मुख्यमंत्री ashok gehlot साफ कह रहे हैं कि इसको चेतावनी को आप मानिए, लॉकडाउन की कड़ाई से पालना कीजिए, अपने घर पर ही रहिए। उसके साथ साथ सरकार ने कुछ फैसले भी किए हैं, जैसे कि आज MTTV INDIA की टीम जब शहर के अंदर थी तो कई जगह के ऊपर मजदूर काम कर रहे थे, उन लोगों से मकान के काम करवाए जा रहे थे। वहाँ पर mttv INDIA की टीम ने पहुंचकर वहाँ पे जो मजदूर थे और जो ठेकेदार थे उनसे समझाइश की, उनको समझाया कि धारा 144 क्या होती है, इस समय कोरोना वायरस से आपको कैसे निपटना, और ऐसे जहाँ पर भी मजदूर काम करते हुए दिखाई दिए उनको सबको घर वापसी उनकी करवाई है। उनको कहा है कि आप मास्क पहन कर रहिए, रुमाल पहन के रहिए। ऐसी ही कुछ तस्वीर और भी जगहों से आई है जहां पर शराब की दुकान खुली है, कुछ अनावश्यक वस्तुओं की भी दुकानें खुली हुई रही हैं। तो इसलिए अब श्रम राज्य मंत्री हैं टीकाराम जूली, उन्होंने भी एक विभाग को महत्वपूर्ण निर्देश दे दिया है। उन्होंने फैसला किया है कि जितने भी मजदूर हैं, चाहे वो वाणिज्यिक संस्थान के हो, कारखाने के हो, वर्कशॉप के अंदर हो, वहाँ पर बंद रहकर अगर कार्यरत श्रमिकों से कोई भी काम करवाया जाता है या उनको नौकरी से निकाला जाता है तो उसके ऊपर सरकार कठोर एक्शन लेगी, सख्त कार्रवाई करेगी उसके ऊपर। इसके साथ में श्रम राज्य मंत्री ने एक बात भी स्पष्ट बोली है कि किसी भी श्रमिक का वेतन है वो ना काटा जाए, इकतीस मार्च तक की उसका अवकाश रहेगा, वो भी वेतन के साथ। और अगर किसी भी मजदूर को बुलाया जाता है, किसी भी श्रम श्रमिक श्रमिक को काम पर अगर बुलाया जाता है या उसे डर दिया जाता है कि उसको नौकरी से निकाल दिया जाएगा या बिना वेतन के रहता है और मजदूरी के अभी इकतीस मार्च तक की छुट्टी नहीं अगर देता है, तो इसके लिए भी श्रम विभाग ने एक नंबर जारी किया है। उसको राजस्थान सरकार द्वारा लेबर लाइन नंबर जारी किया गया है, जिस पर कोई भी सूचना दे सकता है, जिसकी शिकायत कर सकता है अगर कहीं भी मजदूर किसी प्रकार से काम करता आता है। उस नंबर को भी हम आपको बता देते हैं और उसके साथ आपको दूसरी सूचनाएं भी देते हैं। सरकार ने लेबर लाइन का जो नंबर है वो जारी किया है, वो नंबर है वन एट शून्य शून्य वन एट शून्य शून्य नाइन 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 नाइन। मैं आपको फिर से नंबर दोहरा देता हूँ, अगर आपको कोई भी मजदूर कहीं पर भी काम करता दिखता है तो आप शिकायत कर सकते हैं। अठारह शून्य शून्य अठारह शून्य शून्य नौ नौ नौ, इस पर आप दे सकते हैं। और इसके साथ एक मोबाइल नंबर भी जारी किया है, मोबाइल नंबर है seven three zero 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 six five nine five nine. Number एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, seven three zero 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 six five nine five nine. सरकार ने साफ तौर पर आदेश कर दिया है कि कोई भी श्रमिक काम नहीं करेगा। इसके साथ आ, मंत्री जूली ने एक आदेश और दिया है, उन्होंने फैसला किया है कि कोई भी श्रमिक बस या सभी साधन बंद होने की वजह से अगर किसी शहर में फंसे हैं या खाने की कोई समस्या है तो इन्हीं नंबरों के ऊपर वो सूचना दे सकते हैं और सूचना देकर जानकारी दे सकते हैं, जिससे कि सरकार उनकी मदद कर पाए। इसके साथ में एक खुशखबरी, एक अच्छी खबर मान लीजिए आप, जो अजमेर ज़िले से है कि अजमेर ज़िले से कोरोना वायरस से संबंधित कोई भी संदिग्ध का आज कोई नया केस नहीं आया है। ये एक बेहद खुश खुश करने वाली खबर है, क्योंकि अजमेर की ज़िले की जो सीमाएं हैं उनको सबको सीज कर दिया गया है। राजस्थान में धारा एक सौ चवालीस लगी हुई है और उसकी पालना के चलते ही जो प्रशासन जिस तरीके से पालना करवा रहा है और उसी का नतीजा है कि आज कोई भी नया केस कोरोना का नहीं आया है, किसी प्रकार का कोई संदिग्ध नहीं आया है। उसके साथ में जो प्रशासन की ओर से हमको जानकारी इस वक्त मिली है उसमें हमको ये बताया गया कि दो सौ दो लोग विदेश से आए थे और विदेश से आने के बाद में इन नागरिकों के घर पर नोटिस चस्पा कर दिया है। इनको होम आइसोलेट किया गया है, इनको कहा गया है कि ये अपने घर पर ही रहें। इनके हाथ पे ऊपर एक सील भी लगाई गई है। ये सील इसीलिए लगाई गई है, ये होम आइसोलेट जिन लोगों को रखा गया है, अगर ये लोग घर से बाहर निकलते हैं, जो जिनमें संभावना है ऐसी कि क्योंकि इनको कहा गया है ये विदेश से यात्रा कर कर आए हैं, तो इनको एक उस संभावना के तौर पर रखा गया कि ये घर पर अपने आप को खुद को होम आइसोलेट में रखें। इसलिए सरकार ने उनके घरों के बाहर नोटिस भी चस्पा किए हैं और ये स्पष्ट आदेश भी दिए हैं कि अगर ये घर से बाहर निकलते हैं तो आप इसकी शिकायत जिला अधिकारियों को, चिकित्सा विभाग को कर सकते हैं, दे सकते हैं। इन लोगों के ऊपर सख्त पाबंदी लगाई गई है कि इन्हें चौदह दिन तक अपने घर से बाहर नहीं निकलना है। और इस पूरे काम के लिए चिकित्सा विभाग की टीम है वो इस वक्त सर्वे का काम कर रही है। उन्होंने आज चार हज़ार चार सौ पचास लगभग अभी तक की जानकारी है घरों का सर्वे कर लिया है। ढाई सौ लोगों की टीम है, सदस्यों की टीम है चिकित्सा विभाग की, वो ये सर्वे पूरी जगह पर कर रही है। और इसके साथ साथ आज शाम के चार बजे से अजमेर पुलिस ने सख्ती बरतना शुरू कर दी है, धारा एक सौ चवालीस की कड़ाई से पालना शुरू कर दी है, क्योंकि जिस तरीके से तस्वीर आज नजर आई है वो बेहद लापरवाही वाली तस्वीर आई है। और इसके बाद से अजमेर एसपी जो कुंवर राष्ट्रदीप सिंह हैं वो मौके पर खुद खुद मौके पर मौजूद हैं। ये तस्वीर आपको बयां कर रही है, खुद ग्राउंड के बीचों बीच खड़े हैं, सड़क के बीचों बीच खड़े हैं और लोगों को समझा रहे हैं, घर लोगों को बाहर भेज रहे हैं। जो लोग इस समय ये देखने आ रहे हैं कि शहर की स्थिति कैसी है, कई लोगों का मन घर पे नहीं लग रहा है लेकिन घर से बाहर निकलकर सड़कों के ऊपर बेवजह ही घूमने के लिए आ रहे हैं, उनको अब नाकाबंदी के जरिए वापस भेजा जा रहा है। अजमेर एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह ने सभी थाना अधिकारियों को स्पष्ट आदेश दे दिए हैं कि वो सभी नाकाबंदी करें और शाम के चार बजे से नाकाबंदी शुरू हो गई है। और चार बजे के बाद नाकाबंदी के बाद से लेकर अभी नौ बजे तक अजमेर एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह खुद मौके पर मौजूद हैं, ग्राउंड पर मौजूद हैं। पूरी मॉनिटरिंग ग्राउंड पर आके हो रही है, यानी कि तमाम जो प्रशासन के आला अधिकारी हैं वो ग्राउंड पर आके आप लोगों की जान बचाने के लिए इस वक्त काम कर रहे हैं। किसी ने भी आ, आ, अगर इस नियम को तोड़ने की कोशिश की, धारा एक सौ चवालीस की तोड़ने की कोशिश की, तो उनके ऊपर कार्रवाई की भी बात की गई है कि उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई इस वक्त की जाएगी, क्योंकि कोरोना महामारी को रोकना आपकी और हमारी जिम्मेदारी है। हमको अपने घर पर ही रहना है, बाहर नहीं आना है। इसके साथ साथ कोरोना वायरस जैसी महामारी और इस चुनौती से निपटने के लिए मुख्यमंत्री ashok gehlot ने एक अपील की थी, उसका असर अब नजर आने लगा है। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने अपील की अपील की थी कि आ, सरकार को इस वक्त आर्थिक सहायता की ज़रूरत है और इसीलिए मुख्यमंत्री ने एक आर्थिक सहायता कोष का नंबर भी जारी किया था। इस मुहिम से जुड़ने के लिए काफ़ी मंत्रियों ने उनको काफ़ी धन इस वक्त दिया है, जिसमें मंत्रियों ने, प्रदेश के जो तमाम मंत्री हैं उन्होंने एक लाख रुपए और विधायकों को एक माह का वेतन जो अपना है वो कोविड कोष के अंदर देने का उन्होंने आदेश दिया मुख्यमंत्री ने। और इसके साथ साथ जो तमाम विधायक हैं वो अपने अपने स्तर पर सहायता कोष में आर्थिक मदद देने की घोषणा भी कर चुके हैं। दो दिन पहले इसकी शुरुआत नोहर से कांग्रेस के विधायक अमित चाचा ने अपने एक माह का वेतन देकर घोषणा की थी। उन्होंने कोडी कोष के अंदर ये पैसा दिया था और उसके साथ साथ घोषणा के साथ दूदू से जो कांग्रेस के विधायक हैं बाबूलाल नागर, उनके साथ में अन्य विधायक मंत्री भी आगे आए हैं, उन्होंने भी पैसा दिया है। कांग्रेस के अलावा अन्य दल के जनप्रतिनिधि जो हैं वो भी मुख्यमंत्री की इस मुहिम से जुड़ चुके हैं। मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने भी अपने दो महीने का जो वेतन है वो उन्होंने मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री सहायता कोष में दान करने का निर्णय किया है। इसके साथ में राजस्थान सरकार के कृषि मंत्री लालचंद कटारिया, मंत्री ममता भूपेश, विधायक भंवरलाल शर्मा, डॉक्टर राजकुमार शर्मा, पूर्व मंत्री डॉक्टर प्रभुलाल सैनी ने भी आर्थिक सहयोग देने की घोषणा की है। इन्होंने भी मुख्यमंत्री को सपोर्ट किया है। साथ में कांग्रेस विधायक प्रशांत बैरवा ने पाँच लाख रुपए की सहायता देने की घोषणा की है। इसके साथ में पीसीसी उपाध्यक्ष हैं राजीव अरोड़ा, उन्होंने भी पाँच लाख देने की घोषणा की है। पीसीसी सचिव सुनील परवानी हैं, उन्होंने भी एक लाख रुपए देने की घोषणा की है। सरदार शहर से कांग्रेस के विधायक है भंवरलाल शर्मा, उन्होंने अपने दो महीने की सैलरी मुख्यमंत्री राहत कोष में दी है। इसके साथ में तमाम जनप्रतिनिधि इस समय आ, मदद कर रहे हैं और इसके साथ में इन जनप्रतिनिधियों के साथ जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, जिसमें R S, R P S, I S अधिकारी हैं, उनमें उन्होंने भी मदद मदद की है। इस वक्त आर एस और आर पी एस एसोसिएशन ने जो वहाँ के पदाधिकारी हैं, उन्होंने मुख्यमंत्री से मिलकर अपने एक दिन का वेतन राहत कोष में देने की घोषणा की है। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के अधिकारी और कर्मचारियों ने भी एक दिन का वेतन इस कोष में देने की घोषणा की है। यानी कि कुल मिला के मुख्यमंत्री की जो अपील थी, जो सहायता राशि उनको चाहिए थी, उसके लिए कोविड नाइन्टीन का जो राहत कोष बनाया था उसकी अपील का अब असर नज़र आने लगा है। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री ने एक निवेदन और पूरे प्रदेश से किया है कि लोग किसी भी कीमत से कीमत पे अपने घर से बाहर ना निकलें और जो लोग बेसहारा हैं, गरीब हैं, फुटपाथ के ऊपर सोने वाले हैं, उनको उनके लिए एक व्यवस्था की जाए, कोई भी भूखा ना सोए, इसके लिए प्रशासन ने तैयारी शुरू कर दी है। अजमेर से भी आ, कई लोगों ने मदद के लिए हाथ बटाए हैं और आ, कोशिश की है कि कोई भी आदमी जो बेसहारा है, गरीब है, जिसको खाने की जिसको कमी इस वक्त नज़र आ रही है, उस तक खाना पहुंचाया जाए। खाने के पैकेट वितरण करने की भी व्यवस्था की गई है। आपको MTTV India तमाम जानकारी देता रहेगा, बताता रहेगा कि इस दौरान कोरोना कर्फ्यू से आपको कैसे लड़ना है, कैसे क्या नए आदेश सरकार के आ रहे हैं, प्रशासन के आ रहे हैं। लेकिन केवल हमारी आपसे एक ही अपील है कि अपने घर पर रहिए। सूचनाओं को टीवी के माध्यम से, अखबार के माध्यम से, डिजिटल मीडिया के माध्यम से, एफएम के माध्यम से आप लें, उनसे जानकारी लें, सूचनाएं लें, रिपोर्टर्स से जानकारी ले सकते हैं, आप MTTV India से भी जानकारी ले सकते हैं। लेकिन अपने घरों से बाहर ना निकलें, अपने घर पर ही रहिए, परिवार के साथ रहिए, हाथ धोते रहिए और कोशिश कीजिए कि जब ज़रूरी काम हो तभी अपने घर से बाहर आपको निकलना है, क्योंकि आपकी सुरक्षा, आपकी सेहत के लिए बहुत सारे अधिकारी कर्मचारी इस वक्त कोरोना वायरस से जंग लड़ रहे हैं और उनको इस जंग से जिताने के लिए आप लोगों को अपने घर पर ही रहना है।
देखिए, चार बजे के करीब से हमने हर थाना क्षेत्र में एक एक नाकाबंदी पॉइंट लगाया है। ऐसे लोग जो कि रोड खाली देख करके घूमने के मन से निकले हैं बाहर, जिन्हें कोई ज़रूरी काम नहीं है, उन सभी लोगों को डिमोटिवेट करने के लिए हम हर पॉइंट पर चेक करेंगे और लोगों को इस बात के लिए विवश करेंगे कि वो अपने थाना क्षेत्र की दुकानों से सामान खरीदने के लिए ही निकलें। पूरे शहर में घूमते रहने के लिए या फिर एक छोर से दूसरे छोर आने जाने के लिए, अपने बच्चों को या अपने जानवरों को घुमाने के लिए उन्हें कोई छूट प्रदान नहीं की गई है। लॉकडाउन का जो असर होना चाहिए था, उस असर को लाने की कोशिश के क्रम में ही हमने ये सख्ती शुरू की है, क्योंकि पूरे दिन हमने समझाइश की लोगों से, और लेकिन क्योंकि जनरल स्टोर खुले हुए हैं, मेडिकल स्टोर खुले हुए हैं, लोग उसका बहाना बना करके अपने घरों से निकले हुए हैं और कहीं ना कहीं उनको सुनसान रोड पर घूमना पसंद आ रहा है। इस चीज़ को डिमोटिवेट करने के लिए हम हर पॉइंट पर सख्ती करते हुए ऐसे लोगों को जो अनावश्यक निकले हुए हैं उनको रोक रहे हैं और उन्हें वापस घरों पर जाने के लिए मजबूर कर रहे हैं। और अगर कहीं पर हमें कोई उनकी गाड़ियों को लेकर के कोई कमियां मिल रही हैं तो हम एम में कार्रवाई कर रहे हैं।
रेगुलर नाकाबंदी जारी रहेगी?
ये रेगुलर नाकाबंदी जारी रहेगी, कल सुबह से ही शुरू कर देंगे हम, अभी आज रात में जारी रहेगी दस साढ़े दस बजे तक, और कल सुबह पुनः इसे चालू कर देंगे और कल हम ज़्यादा सख्ती रखेंगे।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।